हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का चैनल पर। दोस्तों, Atomy कंपनी में हमारी टोटल टीम कितनी हो गई है, हमारा टीम का जो है टोटल साइज़ कितना है, अगर वो हमें चेक करना हो तो वो हम कैसे चेक करेंगे? क्योंकि वेबसाइट में जब भी हम चेक करते हैं तो हमें सिर्फ टीम स्ट्रक्चर दिखाई देता है, टोटल टीम हमारी कितनी हो गई है, टीम का टोटल साइज़ कितना है, वो हमें नहीं पता लगता। तो वो हम कैसे चेक करेंगे, इस वीडियो में हम बात करेंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि Atomy कंपनी की कंप्लीट जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती है और Atomy कंपनी से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट आपको इस चैनल पर हम देते रहते हैं। और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जो भी नोटिफिकेशन है सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, Atomy कंपनी में टोटल टीम साइज़ आपको मोबाइल ऐप पर दिखाई देगा, ना कि वेबसाइट के ऊपर। तो उसके लिए आपको प्ले स्टोर से जो है Atomy कंपनी की मोबाइल ऐप को इंस्टॉल करना होगा। तो सबसे पहले हम प्ले स्टोर को ओपन करेंगे। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पर आप Atomy लिख दीजिए। जैसे हम यहाँ पर Atomy लिखेंगे तो एक मिनट, जैसे हम यहाँ पर Atomy लिखेंगे तो हमारी Atomy कंपनी की ये हमारी जो है Atomy mobile app है, इसको आप इंस्टॉल कर लीजिए। ये मैंने पहले से ही इंस्टॉल कर रखी है। जैसे ही आप इसको इंस्टॉल करेंगे, इंस्टॉल करने के बाद आपके सामने ये जो है इस तरह का आइकन आपके सामने आएगा। ये हमारी Atomy मोबाइल जो ऐप है उसका आइकन है। इसको आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस तरह का होम पेज आपके सामने आएगा। यहाँ पर आप सबसे ऊपर देखिए, सबसे ऊपर लॉगिन का ऑप्शन है, ये लॉगिन, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आप अपना आईडी नंबर और पासवर्ड है जो वो आप फिल कर लेंगे। तो चलिए मैं आईडी एक आईडी नंबर और पासवर्ड फिल करके आपको दिखाता हूँ। जैसे हम लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये जो होम पेज है आपके सामने इस तरह का होम पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप अपना सबसे ऊपर आईडी नंबर और नीचे अपना पासवर्ड फिल कर लीजिए। तो चलिए मैं फिल कर लेता हूँ और आपको बताता हूँ। तो दोस्तों, जैसे ही आप लॉगिन करते हैं तो यहाँ पर आप देखिए, जब पहले लॉगिन लिखा हुआ था वहाँ पर अब लॉग आउट लिखा हुआ है, मतलब आपने यहाँ पर लॉगिन कर लिया है अपने आईडी नंबर और पासवर्ड से। दोस्तों, लॉगिन करने के बाद आप एक सेटिंग और कीजिएगा ऐप में। यहाँ पर ये जो थ्री डॉट्स हैं राइट हैंड साइड में, ये जो थ्री डॉट्स हैं यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने की तरह का आपके सामने ये होम पेज आ जाएगा और यहाँ पर ये जो सेटिंग का ऑप्शन है यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप क्लिक करने के बाद एक सेटिंग करेंगे। यहाँ पर आपके सामने अगर साउथ कोरिया कंट्री है तो उसको आप कंट्री और लैंग्वेज जो है चेंज कर दीजिए। जैसे मैंने यूएसए कंट्री कर रखा है और लैंग्वेज यहाँ पर इंग्लिश कर रखा है, क्योंकि अभी इंडिया का लिंक नहीं है। बहुत ही जल्दी आपको यहाँ पर इंडिया का लिंक देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप यूएसए क्यों करेंगे, क्योंकि इंग्लिश में ये चीज़ आ जाएगी। अगर साउथ कोरियन लैंग्वेज में होगी तो वो आपको समझ में नहीं आएगा, इसीलिए आप इसको जो है कंट्री चेंज कीजिए और यहाँ की लैंग्वेज आप इंग्लिश कीजिए। जैसे आप यहाँ पर सेटिंग चेंज करेंगे, हो सकता है आपसे दोबारा ये लॉगिन के लिए कहे तो दोबारा लॉगिन करेंगे, क्योंकि मैंने ये सेटिंग पहले से ही कर रखी है। तो इस तरह का होम पेज आपके सामने आएगा। एक साइड में आपके पास शॉपिंग मॉल है नीचे, और नीचे एक साइड में आपके पास है माई ऑफिस, ये जो माई ऑफिस है, यहाँ माई ऑफिस के बटन, बटन पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही माई ऑफिस के बटन पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह का होम पेज आपके सामने होगा और यहाँ पर ये जो सेकंड ऑप्शन है लीनिएज, ये इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही लीनिएज पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपका जो है टीम स्ट्रक्चर ये आपको ऐप दिखाएगी। यहाँ पर सबसे ऊपर आपकी आईडी होगी और लेफ्ट एंड राइट में जो भी आपकी टीम है वो आपको यहाँ पर शो करेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो जो आपकी आईडी है यहाँ पर आप ये भी देख सकते हैं कि आपकी आईडी वेरीफाई है या नहीं, आपकी टीम में किसी की आईडी वेरीफाई है या नहीं, वो आप कैसे देखेंगे। जैसे आप इसको बड़ा करेंगे तो यहाँ पर नीचे देखिए आप, यहाँ पर ये वेरीफाई लिखा हुआ है, वेरीफाइड मतलब ये आईडी वेरीफाई है। अगर यहाँ पर अनवेरीफाइड लिखा हो तो वो आईडी वेरीफाई नहीं है, उसके लिए आप जो है Atomy के हेड ऑफिस में संपर्क कर सकते हैं कि जो आप, आपकी आईडी है या फिर आपकी टीम की आईडी है वो वेरीफाई क्यों नहीं हुई है, तो हेड ऑफिस में आप बात कर सकते हैं। और जैसे आप इसको थोड़ा सा बड़ा या ऊपर नीचे करते हैं तो ये जो थ्री डॉट्स है इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने ये नॉर्मल कंडीशन में आ जाएगी। जैसे ये इस तरह आपके सामने आ जाएगी नॉर्मल कंडीशन में। उसके बाद आप नीचे ये जो ब्लू कलर की जो लाइन देख रहे हैं जिस पे लिख रखा है मैनेज माई सब मेंबर्स, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका Total team size होगा। इस तरह से आप अपना total team size mobile app में देख सकते हैं। और अब आपकी टीम में जो भी आपकी आईडी लगी है, किस डेट को वो आईडी लगी थी और जो है आपके पीवी कितने हो गए हैं लेफ्ट और राइट में, टोटल परचेजिंग उन्होंने कितनी की है, सब कुछ यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो इस तरह से मोबाइल ऐप में आप बहुत कुछ चेक कर सकते हैं, टोटल पीवी, अपनी टीम का साइज़, सब कुछ आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और अगर आपको भी अपनी टीम को बताना है कि Total team size आप कैसे चेक कर सकते हैं मोबाइल ऐप के अंदर, तो आप ये वीडियो उनको शेयर कर दीजिए। और Atomy कंपनी की कंप्लीट जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहती है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।